Munawar Faruqui एक बार फिर से मुश्किलों में पड़ गए हैं। bigboss 17 विनर है वो, स्टैंड अप कॉमेडियन है, लेकिन एक बार फिर से पुलिस की गिरफ्त में रहे। आपको पता है मुंबई में एक हुक्का बार पहुंचे थे Munawar Faruqui और यहाँ पर बहुत आराम से वो पार्टी के मजे लूट रहे थे और उसी वक्त हुक्का बार पर रेड पड़ती है। Munawar Faruqui के साथ तेरह और लोगों को गिरफ्तार किया जाता है। बाद में उनका मेडिकल कराया जाता है, जिसमें इस बात की पुष्टि होती है कि वो तंबाकू का सेवन कर रहे थे, जो कि महाराष्ट्र के अंदर बैन है। जी हाँ, बड़ी खबर Munawar Faruqui से यही जुड़ी हुई मिल रही है। अधिकारी जो है Mumbai Police के, उनकी तरफ से बताया गया कि जानकारी उन्हें मिली थी कि हर्बल हुक्का की आड़ में एक बार है जहां पर तंबाकू हुक्का का प्रयोग किया जा रहा है और वहां पर बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हुए, पार्टी वहां पर हो रही है। और इसी टिप के बाद Mumbai Police की तरफ से रेड डाली गई उस हुक्का बार में और वहां जब पुलिस के अधिकारी पहुंचे तो उन्होंने पाया कि Munawar Faruqui वहां पर मौजूद थे और जाहिर सी बात है जब गिरफ्तारी हो रही थी तो उसमें Munawar Faruqui शामिल रहे। हालांकि ये नॉन बेलेबल ऑफेंस नहीं था और यही वजह रही कि बाद में Munawar Faruqui को जमानत भी मिल गई, लेकिन उसके पहले के जितने प्रोटोकॉल थे वो पूरे हुए हैं। Munawar Faruqui का मेडिकल चेकअप कराया गया और मेडिकल चेकअप में इस बात की पुष्टि हुई है कि वहां पर तंबाकू का सेवन किया जा रहा था, जो कि उस हुक्का बार के लाइसेंस में शामिल नहीं था। ये एक तरह से वहां पर गैर कानूनी काम किया जा रहा था। अब पुलिस बाकायदा जो हुक्का बार है उसके सीसीटीवी फुटेज की जांच करेगी, वहां पर काम करने वाले जितने स्टाफ हैं उनसे अब आगे पूछताछ की जाएगी और फिर उसी के आधार पर आगे की कार्रवाई होगी। हालांकि सुबह ही Munawar Faruqui मुंबई छोड़ चुके हैं। उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए लोगों को इस बात की जानकारी भी दी, अपनी फोटो भी उनकी तरफ से पोस्ट की गई। लेकिन हाँ, इतना जरूर है कि Munawar Faruqui एक बार फिर से फंसते यहाँ पर नजर आए हैं और आगे इस पूरे मामले के ऊपर क्या कार्रवाई होगी वो देखना होगा। इसके पहले भी आपको याद होगा कि किस तरह से Munawar Faruqui के ऊपर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप लगा था, हिंदू देवी देवताओं का अपमान उनकी तरफ से किया गया था। एक उनका स्टैंड अप कॉमेडियन वो है, तो इसी तरह का एक शो चल रहा था और उसी के बीच में बीजेपी कार्यकर्ता भी पहुंचे थे, जिस वक्त उनकी तरफ से, Munawar Faruqui की तरफ से हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया गया अपने शो के अंदर और उनके जो शो था उसे तो बंद करना ही पड़ा। तीस दिन से ज्यादा, मतलब एक महीने से ज्यादा वक्त तक वो लॉकअप के अंदर भी रह चुके हैं। कुछ समय के लिए वो डिप्रेशन में गए थे, जैसा उनकी तरफ से बताया भी गया था कि उन्होंने तो कॉमेडी को छोड़ने तक का मन बना लिया था। लेकिन एक वो केस जब Munawar Faruqui तीस से ज्यादा दिनों तक पुलिस की गिरफ्त में थे और अब एक बार फिर से ऐसा ही केस जब हालांकि थोड़े ही वक्त के लिए उन्हें पुलिस की कस्टडी में रहना पड़ा, लेकिन अब आगे ये मामला और भारी ना पड़ जाए Munawar Faruqui के ऊपर, ये आ, देखना होगा। और आपकी क्या राय है Munawar Faruqui के ऊपर, ये जो आ, हुक्का बार के अंदर जाकर तंबाकू वाले हुक्का बार का सेवन करना है उसके ऊपर, और Munawar Faruqui को जिस तरह से अभी पकड़ने के बाद छोड़ा गया, इसके ऊपर पूरी खबर के ऊपर आपकी जो राय है वो आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइए।